नमस्कार यूँ तो तमाम सर्वे इस बार साफ साफ बता रही है कि बीजेपी और सपा में जबर्दस टक्कर होने वाली है लेकिन बाजी कौन मारेगा इसका फैसला दस मार्च को ही होगा बीजेपी और सपा जिन मुद्दों को उठा कर आगे बढ़ रही है जनता के बीच असमंजस के स्थिती दिख रही है लेकिन किसी भी पार्टी की एक चूक उसे पचार सकती है जहां एक तरफ बीजेपी गलती की गुंजाईश नहीं छोड़ रही है तो वही सपा मुखिया अखिलेश यादव ऐसी पाच बड़ी गलतियां कर चुके हैं जिसका खाम्याजा उन्हें चुनावों में भुगतना पड़ सकता है कौन सी हैं वो पाच गलतियां ये आज हम आपको इस रिपोर्ट में बताने जा रही हैं भीम आर्मी के चीफ चंदर शेखर अखिलेश यादव से मुलाकात करने के लिए पहुँचे तो लगा सपा और भीम आर्मी का गटबंदन हो जाएगा अखिलेश के MY यानि मुस्लिम यादव फैक्टर के साथ अगर दलित जुड़ता तो निश्यत तोर पर उन्हें फायदा होता वो भी ऐसे वक्त में जब बसपा चुनाबों में ज्यादा अक्टिव नहीं दिख रही ऐसे में दलित चंदरशेखर को अपना नया नेता मानकर चल रही है अखिलेश के पास ये मौका था दलितों को अपने पाले में लेने का हाला कि सीटों को लेकर अखिलेश और चंदरशेखर की बात नहीं बनी और गटबंधन नहीं हुआ अखिलेश को इसका नुकसान झेलना पड़ सकता है लेकिन उनके पास एक मौका अभी भी है चंदरिशेखर साफ कह चुके हैं कि अखिलेश को उनकी ज़रुवत जब भी होगी वो उनकी मदद जरूर करेंगे हाला कि ये राजनिती है ज्यादा देड़ दक यहाँ पर बयान ना ही टिकते हैं और ना ही अमल मिलाए जाते हैं वलती नंबर दो सपा उमीदवार का विरोध होना हाल ही में मेरट की सिवाल खास सीट से चुनाव लड़ने जा रहे गुलाम मोहमद का जम कर विरोध हुआ ये विरोध जाट समुदाई ने किया अब चुनावों में पश्चिम यूपी कितना एहम है ये किसी से छेपा नहीं है सपा के साथ गटबंधन करने वाले जैन चौधरी भले ही भाईचारी की दुहाई दे रही हो लेकिन ये भी सबको ध्यान रखना होगा कि पश्चिम यूपी में मुसलमानों की भी बड़ी संख्या है ऐसे में मुसलिम कैंडिडेट तो खड़ा कर दिया गया और नया संदेश देने की कोशिश की गई लेकिन जाटों के बड़े तबके को भी नहीं भुला जा सकता ऐसा नहों अखिलेश जैन्त की जोड़ी का ये जो एक्स्पेरिमेंट किया गया है ये उल्टा पड़ जाए अब तीसरी सबसे बड़ी खामी सपा की नजर आती है अपने ही गर में सेंध मारी होने देना अखिलेश और डिम्पल से बहुत कम बनती हैं पारिवारिक मतभेद वक्त रहते सुलजा लिये जाते तो शायद राजनेतिक मतभेद ना होते गलती नंबर चार बाहारी के आने से अपने नाराज होने का खत्रा पिछले कुछ दिनों में योगी सरकार के कई मंत्री और विधायक सपा में शामिल हुए तो अखिलेश ने इसका जमकर प्रचार प्रसार किया अखिलेश ने इस तरह से पेश किया जैसे ये सपा की बहुत बड़ी उपलब्दी है लेकिन देखा जाए तो अखिलेश के सामने ये बहुत बड़ी चुनोती है दरसल अगर सपा मुखिया बाहर से आए नेताओं को मौका देते हैं तो अपने रूट जाएंगे और अपनों को मौका देते हैं तो बाहर से आए नेताओं का विरोध शुरू हो जाएगा सबको मैनेज करना अखिलेश के लिए बड़ा चैलेंज हुगा अखिलेश यादव ने पहले तो शामली की कहराना विधान सबा सीट से नाहिद हसन को टिकेट देने का ऐलान किया टिकेट की ऐलान के बाद नाहिद हसन ने कोर्ट में सरिंडर कर दिया और ऐसा इसलिए क्योंकि वो गैंग्स्टर अक्ट में फरार चल रहे थे उनके खिलाफ कई मुकद में दर्ज है सपा मुखिया के इस फैसले पर उनकी खूब किरकिरी हुई जिसके बाद आनन फानन में सपाने नाहिद का टिकेट काट कर उनकी बेहन इकरा हसन को दे दिया कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथी साथ ये भी बताईएगा कि आप यूपी में मुख्यमंत्री के तौर पर किसे देखना चाहते हैं